फ्रेंड्स, Airlines के इवनिंग सेशन में आपका स्वागत है। रोजाना की तरह आज हम फिर से आपके लिए Airlines के इवनिंग सेशन की कुछ बड़ी और ताज़ा खबरें लेकर आ चुके हैं। आज की इन खबरों में हम आपको बताने वाले हैं कि अमीरात अपनी फ़्लाइटों की बुकिंग शुरू कर चुका है। अमीरात की इन फ़्लाइटों की बुकिंग आप कैसे कर सकते हैं और इसके लिए आपको क्या करना होगा और ये किन लोकेशंस के लिए शुरू हो रही है, इसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, हम लोग बात करेंगे कि बाकी देशों से रेगुलर फ़्लाइटें कब से शुरू हो सकती है और इस वीडियो के लास्ट में हम लोग जानेंगे कि कोलकाता के लिए इंटरनेशनल फ़्लाइटें अभी तक क्यों नहीं चालू हो सकी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर वीडियो की शुरुआत करते हैं। फ्रेंड्स, यदि आपको नहीं पता है कि यहाँ पर एयर इंडिया के अलावा कौन सी दूसरी Airlines कंपनी है जो कि अपनी टिकटों की बुकिंग ले रही है, तो यहाँ पर आपको बताना चाहेंगे कि अमीरात का नाम सामने आ रहा है। अमीरात Airlines ने अपनी टिकट की बुकिंग शुरू कर दी है, जो कि दुबई से भारत के अलग-अलग शहरों के लिए उड़ानों की बुकिंग ले रही है। इसकी बुकिंग के लिए आप सीधे अमीरात की वेबसाइट से भी बुकिंग कर सकते हैं। इसके अलावा आप किसी भी ट्रैवल एजेंट की वेबसाइट जैसे कि गो आईबीबो और मेक माई ट्रिप जैसे वेबसाइट से भी जाकर आप अपने टिकट की बुकिंग कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको बताना चाहेंगे कि भारत सरकार और UAE की सरकार में ये सहमति बनी हुई है कि दोनों देशों की Airlines कंपनियों को यहाँ पर परमिशन दी जाएगी अपनी अपनी उड़ानों को शुरू करने के लिए। तो भारत की तरफ से यहाँ पर एयर इंडिया और एयर इंडिया एक्सप्रेस अपनी उड़ानों की बुकिंग ले रही है और वहीं UAE की तरफ से अमीरात यहाँ पर अपनी बुकिंग ले रही है। फ्रेंड्स, यदि आप यहाँ पर अमीरात की बुकिंग देखेंगे तो आप नोटिस करेंगे कि अमीरात यहाँ पर केवल 12 जुलाई से 26 जुलाई के बीच में ही अपनी टिकट की बुकिंग ले रही है और ये वही टाइम है जो कि भारत सरकार ने अनुमति दी है। इस बीच में जितने भी लोग UAE या दुबई जाना चाहते हैं या फिर वहां से वापस भारत आना चाहते हैं, वह सभी लोग अपनी टिकट की बुकिंग करके ट्रैवल कर सकते हैं। यहाँ पर अमीरात अपने टिकटों का प्राइस एयर इंडिया से काफ़ी कम रखा है। फ्रेंड्स, आप चलते हैं आज के Airlines के इवनिंग सेशन के दूसरे टॉपिक पर। तो यहाँ पर आप लोगों में से बहुत सारे लोगों के सवाल आ रहे थे कि दूसरे देशों से फ़्लाइटें कब तक शुरू होंगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर दूसरे देशों से फ़्लाइटें शुरू करने के लिए ज़रूरी है कि दोनों देशों के बीच में सहमति बने और दोनों देश एक दूसरे के पैसेंजर्स को ट्रैवल करने के लिए अलाउ करे। यहाँ पर जैसे UAE ने भारत के पैसेंजर्स को परमिशन दिया हुआ है कि भारत के पैसेंजर्स UAE में आ सकते हैं, और ऐसे ही दूसरे देशों ने यदि ये परमिशन देनी शुरू कर दी तो उन देशों से भी इस तरह की फ़्लाइटें शुरू हो सकती है। आपको बताना चाहेंगे कि UAE से पहले अमेरिका की यूनाइटेड Airlines कंपनी को भी फ़्लाइटें उड़ाने की परमिशन मिल चुकी है। और यहाँ पर कई मीडिया रिपोर्ट्स का मानना है कि वंदे भारत मिशन 4 जुलाई महीने में ख़त्म हो सकता है और उसके बाद कुछ देशों से जैसे कि गल्फ कंट्री और अमेरिका, ब्रिटेन जैसे देशों से फ़्लाइटों की उड़ान शुरू हो सकती है। फ्रेंड्स, ये अभी केवल एक मीडिया रिपोर्ट के बेसिस पर हम आपको बता रहे हैं। हो सकता है कि यहाँ पर वंदे भारत मिशन 5 भी शुरू हो जाए। इसको लेकर अभी तक गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी ऑफिशियली सूचना नहीं आई है।
फ्रेंड्स, आप बात करते हैं आज के Airlines के इवनिंग सेशन के सबसे लास्ट टॉपिक की, जो कि ये है कि कोलकाता के लिए फ़्लाइटों की परमिशन क्यों नहीं मिल रही है और कोलकाता के लिए उड़ानें कब तक शुरू हो सकती हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको बताना चाहेंगे कि किसी भी राज्य में फ़्लाइटों के लिए ज़रूरी है कि वह राज्य परमिशन दे कि उनके राज्य में इंटरनेशनल फ़्लाइटें जा सके। यहाँ पर आपको बताना चाहेंगे कि वेस्ट बंगाल की सरकार, जो कि ममता बनर्जी की सरकार है, उन्होंने अभी डोमेस्टिक फ़्लाइटों को पूरे तरीके से परमिशन नहीं दी है, तो इंटरनेशनल फ़्लाइट की बात तो बहुत दूर की है। यहाँ पर वेस्ट बंगाल सरकार का कहना है कि उनके राज्य में कोरोना के केसेस काफ़ी ज़्यादा फैल रहे हैं, जिसको वे अभी कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, जिस कारण से वह अभी फ़्लाइटों को परमिशन नहीं दे पा रहे हैं। यही कारण है कि इस समय कोलकाता के लिए बहुत कम फ़्लाइटें हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले समय में कोलकाता की सरकार अवश्य ही दूसरे देशों में फंसे हुए लोगों के बारे में सोचेगी और वहाँ पर भी फ़्लाइटों की परमिशन देगी, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो दूसरे देशों में फंसे हुए हैं और कोलकाता आना चाहते हैं वह लोग आ सके। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की Airlines की कुछ ज़रूरी और बड़ी खबरें। ऐसे ही और खबरों के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जो कि बिल्कुल फ्री है। इससे होगा ये कि आप कोई भी लेटेस्ट अपडेट मिस नहीं करेंगे।